नमस्कार दोस्तों, यह वीडियो सामान्य अध्ययन की एक बहुत ही महत्वपूर्ण topic vitamins पर है, जो आए दिन विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा में इस topic से क्वेश्चन निश्चित ही पूछे जाते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को अवश्य दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। Vitamins vitamins इसके khojkarta और नामकरण दो व्यक्तियों के द्वारा हुआ है। khojkarta है निकोलाई लुमिन और नामकरण जिसने किया है उनका नाम है कैसमीर फंक। तो जैसा कि अभी हमने देखा कि khojkarta जो है निकोलाई लुमिन है और इसके नामकरण जो किए हैं वो कैसमीर फंक। ये 1911 में vitamins का नामकरण किए और इन्हें फादर ऑफ vitamins भी कहा जाता है। तो याद रखेंगे आप कि कैसमीर फंक को जो है vitamins के नामकरणकर्ता के रूप में जाना जाता है, जिन्होंने 1911 में vitamins का नामकरण किए और इन्हें फादर ऑफ vitamins भी कहा जाता है। आगे हम लोग देखेंगे Vasha me ghulanshil vitamin. Vasha me ghulanshil vitamin जो है ये vitamin vitamin A, D, E और के, ये विटामिन ए, डी, ई और के, ये चार विटामिन जो है ये Vasha me ghulanshil vitamin है। और इसके लिए यदि मैं एक आपको ट्रिक बताऊं जो याद आपको हमेशा रहेगा, तो आप याद रखेंगे। इसके लिए आप जो है एक ट्रिक याद रखेंगे, आप याद रखेंगे डेका। आपको डेका यदि याद रहता है ये ट्रिक, तो ये Vasha me ghulanshil vitamin है, जिसको हम लोग डेका से याद रखेंगे कि डेका जो है इसमें चारों विटामिन आ जाएगा, डी, ई, के और ए, और यही जो है चारों विटामिन Vasha me ghulanshil vitamin है। तो ये ट्रिक आप याद रखेंगे तो Vasha me ghulanshil vitamin जो है आपको याद रहेगा। तो किसी भी परीक्षा में आपसे यदि पूछा जाए कि कौन सा विटामिन जो है Vasha में घुलनशील है तो आप बता सकते हैं, तो इसे याद रखेंगे आप। अगला जो है Jal me ghulanshil vitamin. तो Jal me ghulanshil vitamin जो है ये दो विटामिन होते हैं, ये विटामिन बी और सी, दो मात्र विटामिन जो है ये Vasha में घुलनशील के अलावा है जो जल में घुलनशील है।
ये विटामिन बी और सी है। तो इसे याद रखेंगे आप कि जल में जो है घुलनशील विटामिन जो है ये विटामिन बी और सी है। तो वसा में चार विटामिन है, डी, ई, के और ए, जिसको हम लोग एक ट्रिक से याद किए हैं डेका। डेका जो है ये वसा में घुलनशील विटामिन है और जल में घुलनशील विटामिन ये बी और सी है। आगे हम लोग देखेंगे सर्वाधिक ली जाने वाली विटामिन जो है, जो प्रतिदिन सबसे ज़्यादा ली जाने वाली विटामिन है वो विटामिन सी है। तो इसे याद रखेंगे कि सबसे ज़्यादा जो विटामिन ली जाने वाली है प्रतिदिन वो विटामिन सी है और सबसे कम ली जाने वाली विटामिन जो है वो विटामिन डी है। तो इसे आप याद रखेंगे कि सबसे कम ली जाने वाली विटामिन डी और सबसे ज़्यादा ली जाने वाली विटामिन जो है सी है। आगे हम लोग देखेंगे विटामिन ए। अब यहाँ से हम लोग बारी बारी करके सारे विटामिन को देखेंगे कि इसके khojkarta, rashayanik naam और कमी से रोग और Pramukh srot क्या है। प्रत्येक विटामिन का हम लोग बारी बारी से देखेंगे। ये video थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि यदि ये पूरे video आप देख लेते हैं तो निश्चित तौर पर किसी भी एग्जाम में आपसे विटामिन से क्वेश्चन नहीं छूटेगा। आपसे जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा आप निश्चित तौर पर उस क्वेश्चन का जवाब आप देने में समर्थ होंगे। तो चलिए हम लोग देखेंगे विटामिन ए। और विटामिन ए की khojkarta है, विटामिन ए के khojkarta है ये मैकुलन, मैकुलन और एम डेविस, एम डेविस और मैकुलन, ये दो व्यक्ति जो हैं विटामिन ए के khojkarta है। और विटामिन ए का rashayanik naam जो है वो रेटिनॉल है। तो आप याद रखेंगे कि विटामिन ए का जो है rashayanik naam ये रेटिनॉल है। और विटामिन ए के कमी से होने वाले रोग, विटामिन ए के कमी से होने वाले रोग जो है ये रतौंधी है और जीरोप्थैल्मिया जो है ये बीमारी है। यानी दो बीमारी जो है ये विटामिन ए के कमी से प्रमुख रूप से देखा जाता है। ये विटामिन ए के कमी से होता है। रतौंधी और जीरोप्थैल्मिया जो है ये दो बीमारी प्रमुख है विटामिन ए के कमी से। और हम लोग देखेंगे आगे कि विटामिन ए के Pramukh srot क्या है। तो विटामिन ए के Pramukh srot के रूप में गाजर, दूध, मक्खन, अंडा, फल, सब्जियां इत्यादि जो है इसके Pramukh srot है। तो याद रखेंगे कि विटामिन ए के Pramukh srot के रूप में गाजर, दूध, मक्खन, अंडा, फल, सब्जियां इत्यादि जो है इसके Pramukh srot हैं। विटामिन ए से sambandhit कुछ और बातें हैं, जैसा कि विटामिन ए को विटामिन ए को संक्रमण रोधी विटामिन भी कहा जाता है। तो याद रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि विटामिन ए को संक्रमण रोधी विटामिन कहा जाता है। जैसे आपसे किसी प्रश्न में पूछा जा सकता है किसी प्रतियोगी परीक्षा में कि संक्रमण रोधी विटामिन किसे कहा जाता है, तो आप वहाँ जवाब देंगे विटामिन ए जो है संक्रमण रोधी विटामिन कहा जाता है। इसमें और एक है पॉइंट कि विटामिन ए जो है ये नवजात शिशु को जन्म के तुरंत बाद नवजात शिशु जो है उनको दी जाने वाली जो विटामिन होती है वो विटामिन ए है। यानी विटामिन ए की खुराक जो है जन्म के तुरंत बाद नवजात शिशु को दी जाती है। तो विटामिन ए से अभी हम लोग देख रहे थे, आगे देखेंगे लोग विटामिन बी। और विटामिन बी जो है ये विटामिन बी काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये विटामिन बी जो है इसको बी कॉम्प्लेक्स के नाम से जानते हैं, क्योंकि विटामिन बी का बहुत सारा सीरीज होता है, जैसे B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व। ये सब क्या है, विटामिन बी का ही ये सीरीज है, यानी इसका विटामिन बी का ही पार्ट है। तो इसीलिए विटामिन बी को बी कॉम्प्लेक्स भी कहा जाता है। तो हम लोग बारी बारी से सारे विटामिन को देखेंगे लोग। और विटामिन बी के khojkarta है मैकुलन। जैसा कि हम लोग विटामिन ए के देखे थे कि मैकुलन और एम डेविस थे, तो विटामिन बी के khojkarta है मैकुलन। आगे हम लोग देखेंगे अब यहाँ से बारी बारी से कि B one, B two, B three इस तरीके से करके हम लोग बी ट्वेल्व तक सभी को देखेंगे लोग हम लोग बारी बारी से। तो विटामिन बी वन पहले हम लोग सबसे पहले देखेंगे। विटामिन बी वन जो है इसका rashayanik naam थायमिन है। विटामिन बी वन को जो है साइंटिफिक नेम के रूप में थायमिन कहा जाता है। और इससे होने वाले जो बीमारी है, यानी विटामिन बी वन के कमी से होने वाली बीमारी जो है ये बेरी बेरी है, यानी berry berry vitamin B one के कमी से यह बीमारी होता है। और विटामिन बी वन के Pramukh srot है ईस्ट, जिसको हिंदी में खमीर बोलते हैं, दूध, सोयाबीन, अंडा, मांस, मछली इत्यादि जो है विटामिन बी वन के Pramukh srot है। आगे हम लोग देखेंगे विटामिन बी टू, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Vitamin B two, vitamin B two का rashayanik naam राइबोफ्लेविन, इसका rashayanik naam है राइबोफ्लेविन। और इस विटामिन के कमी से होने वाले रोग जो है मुंह में छाले आना, जीभ पर लाल दाना आना, ज्वार उत्पाद जो बुखार या ऐसे थकावट हरासमेंट होने पर होठ के नीचे उसके किनारे पर निकलता है उसको ज्वार उत्पाद कहते हैं। ये सारे विटामिन बी टू के कमी से होते हैं। और इसके प्रमुख स्रोत है ईस्ट यानी खमीर, मांस, दूध, अंडा, मछली, सोयाबीन इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं। विटामिन बी टू से जो है और कुछ बातें हैं, जैसा कि विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है और ये विटामिन बी टू के कारण जो है गाय का दूध में पीलापन आता है, यानी गाय के दूध में जो है पीलापन का कारण राइबोफ्लेविन है। इसके अलावा भी दूध में पीलापन का कारण जो है कैरोटीन नामक प्रोटीन के कारण भी होता है। तो इसे याद आप रखेंगे कि विटामिन बी टू के कारण जो है गाय के दूध में पीलापन पाया जाता है। और साथ ही साथ ये भी याद रखेंगे कि कैरोटीन नामक प्रोटीन के भी कारण जो है दूध में पीलापन पाया जाता है। अगला हम लोग देखेंगे vitamin B three. Vitamin B three जो है इसका रासायनिक नाम है निकोटिनामाइड और नियासिन। इसको दो नामों से जाना जाता है रासायनिक नाम में, निकोटिनामाइड और नियासिन। और विटामिन विटामिन बी थ्री के कमी से जो है प्लेग्रा, जिसको हिंदी में त्वचा दाद या फोर्डी सिंड्रोम रोग, ये दो रोग जो है काफ़ी फेमस है जो विटामिन बी थ्री के कमी से होता है। और विटामिन बी थ्री के जो प्रमुख स्रोत हैं ये विटामिन बी वन की तरह होता है। जो विटामिन बी वन में जो प्रमुख स्रोत है वहीं विटामिन बी थ्री में भी प्रमुख स्रोत के रूप में पाया जाता है। अगला हम लोग देखेंगे विटामिन बी फाइव। और विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम पेंटोथेनिक एसिड, जिसको पेंटोथेनिक अम्ल कहते हैं, यानी पेंटोथेनिक एसिड जो है विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम है। और विटामिन बी फाइव के कमी से होने वाले बीमारी जो है ये शरीर में थकावट महसूस होना, मंद बुद्धि होना, लकवा मारने की संभावना या तलवा एवं हथेली में जलन इत्यादि जो है इससे प्रमुख बीमारियां इसके कमी से होती है। इसके प्रमुख स्रोत के रूप में जो है खमीर, सब्जियां, मांस, मछली, कलेजी, सोयाबीन, शहद इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं, तो आप इसे याद रखेंगे। अगला देखते हैं विटामिन बी सिक्स, और विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरोडॉक्सिन, इसका रासायनिक नाम जो है पायरोडॉक्सिन है। और विटामिन बी सिक्स के कमी से होने वाले रोग मांसपेशियों में ऐंठन, त्वचा रोग, रक्तक्षीणता और थकावट जैसे जो है इसके प्रमुख बीमारी कमी के कारण जो है प्रमुख बीमारियां होती है। इस तरह के बीमारियां जो है विटामिन सिक्स की कमी से देखा जाता है। और इसका प्रमुख स्रोत जो है पत्तेदार सब्जियां, फल, मछली, कलेजी, मेवा इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं, तो आप इसे याद रखेंगे। आगे देखेंगे हम लोग vitamin B seven. Vitamin B seven जो है इसको कहीं-कहीं विटामिन एच भी कहा जाता है, तो इसे आप याद रखेंगे कि विटामिन बी सेवन को ही विटामिन एच भी कहा जाता है। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटीन है, यानी विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटीन है। और विटामिन बी सेवन की कमी से होने वाले रोग जो है त्वचा रोग, बाल का झड़ना, भूख की कमी, लकवा, शरीर दर्द, इस तरह के बीमारी जो है विटामिन बी सेवन की कमी से होता है। और विटामिन बी सेवन का प्रमुख स्रोत जो है विटामिन बी थ्री की तरह, जैसा कि हम लोग विटामिन बी थ्री अभी देखे हैं तो उसमें जो उसका प्रमुख स्रोत है उसी प्रकार से विटामिन सेवन में भी इसका प्रमुख स्रोत है। अगला हम लोग देखेंगे vitamin B nine, vitamin B nine और विटामिन बी नाइन को जो है इसका रासायनिक नाम फॉलिक एसिड, जिसको फॉलिक अम्ल कहते हैं, यानी विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम फॉलिक एसिड, फॉलिक अम्ल है। और विटामिन बी नाइन के कमी से जो है एनीमिया, जिसको रक्त क्षीणता बोलते हैं, और पेचिश रोग जो है इसके कमी से होता है। और इसके प्रमुख स्रोत जो है विटामिन बी सेवन की तरह, यानी बी बी सेवन में जो हम लोग देखे हैं प्रमुख स्रोत, वही जो है विटामिन बी नाइन में भी प्रमुख स्रोत में पाया जाता है।
अगला जो है vitamin B twelve. Vitamin B twelve को साइनोकोबालामिन कहा जाता है, यानी इसका rashayanik naam जो है विटामिन बी ट्वेल्व का साइनोकोबालामिन कहा जाता है, तो याद रखेंगे आप। और विटामिन बी ट्वेल्व के कमी से जो होने वाले बीमारी है वो है पर्निकस एनीमिया और पांडु रोग, जिसको पीलिया भी कहा जाता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व के कमी से होने वाले पर्निकस एनीमिया और पांडु रोग है। और विटामिन बी ट्वेल्व का जो है प्रमुख स्रोत जो हम लोग विटामिन बी वन में देखे थे, यानी बी वन की तरह ही विटामिन बी ट्वेल्व का भी प्रमुख स्रोत है, तो इसे आप याद रखेंगे। अगला जो है महत्वपूर्ण है विटामिन बी ट्वेल्व से, यानी विटामिन बी ट्वेल्व में एंटी कैंसरस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी विटामिन बी ट्वेल्व में एंटी कैंसरस यानी कैंसर रोधी तत्व कोबाल्ट पाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से, यानी पूछा जाता है आपसे कि कोबाल्ट जो है किस विटामिन में पाया जाता है, तो आप याद रखेंगे कि विटामिन बी ट्वेल्व में जो है कोबाल्ट तत्व जो है पाया जाता है। और ऐसा देखा जाता है कि विटामिन बी ट्वेल्व की कमी जो है शुद्ध शाकाहारी जो व्यक्ति होते हैं उनमें इसकी कमी जो है देखी जा सकती है, थोड़ी कमी हो सकती है, यानी शुद्ध शाकाहारी व्यक्ति में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो सकती है। इससे भी क्वेश्चन बनाकर पूछा जा सकता है या पूछा जाता है जैसा कि एग्जामों में कि शुद्ध शाकाहारी व्यक्तियों में कौन सी विटामिन की कमी हो सकती है, तो याद रखेंगे वो विटामिन है बी ट्वेल्व। आगे हम लोग देखेंगे अगला विटामिन जो है विटामिन सी है, और विटामिन सी के khojkarta है हॉलकट। विटामिन सी के जो है khojkarta है हॉलकट। और विटामिन सी का जो है rashayanik naam एस्कॉर्बिक एसिड, यानी एस्कॉर्बिक अम्ल जो है इसका rashayanik naam है विटामिन सी का। और विटामिन सी के कमी से जो रोग होता है उसमें एस्कॉर्बिक रोग है, मसूड़े फूल जाना, दांत की जड़ से खून आना, ये जो है इसके जो है कमी से होने वाले रोग हैं। और विटामिन सी के प्रमुख स्रोत जो है साइट्रस फ्रूट है, यानी विटामिन सी के प्रमुख स्रोत साइट्रस फ्रूट, जिसमें आंवला, नींबू, मौसम्बी, टमाटर, मिर्च, अंकुरित अनाज इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं, तो इसे आप याद रखेंगे। और विटामिन सी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे कि विटामिन सी जो है ये मूत्र में पाई जा सकती है, यानी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी ऐसी विटामिन है जो मूत्र में पाई जाती है या पाई जा सकती है, तो आप याद रखेंगे वो विटामिन सी है। अगला जो है विटामिन सी जो है घावों को भरने में सहायक होता है, यानी ये भी एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि कौन सा विटामिन जो है घावों को भरने में सहायक होता है, तो आप याद रखेंगे विटामिन सी जो है ये घावों को भरने में सहायक होता है। अगला देखेंगे हम लोग विटामिन डी। अगला है विटामिन डी, और विटामिन डी के khojkarta हैं, विटामिन डी के khojkarta हैं हॉपकिंस। विटामिन डी के khojkarta हॉपकिंस है और विटामिन डी का rashayanik naam कैल्सीफेरॉल है। तो याद रखेंगे कि विटामिन डी का rashayanik naam जो है कैल्सीफेरॉल है। और विटामिन डी के कमी से होने वाली बीमारी जो है रिकेट्स है, जो बच्चों में देखा जाता है। अगला जो है इससे विटामिन डी की कमी से होने वाला बीमारी ऑस्टियोमलेशिया है, जो वयस्कों में देखा जाता है। यानी विटामिन डी के कमी से दो बीमारी रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया, यानी रिकेट्स जो है बच्चों में और ऑस्टियोमलेशिया जो है वयस्क में देखा जाता है। और विटामिन डी के प्रमुख स्रोत के रूप में दूध, मक्खन, मछली का तेल, अंडे की जर्दी, सूर्य की रोशनी, यानी विटामिन डी का जो है प्रमुख स्रोत के रूप में जो है सूर्य की रोशनी है, दूध है, मक्खन है, मछली का तेल है, अंडे की जर्दी है, ये सारे जो है विटामिन डी के प्रमुख स्रोत हैं। विटामिन डी से भी संबंधित कुछ बातें हैं, यानी विटामिन डी जो है ये अल्प मात्रा में प्रतिदिन ली जाती है। जैसा कि हम लोग शुरू में ही बात किए थे कि विटामिन डी जो है अल्प मात्रा में प्रतिदिन ली जाती है और विटामिन डी को हार्मोनल विटामिन कहा जाता है। तो याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कौन से विटामिन को हार्मोनल विटामिन कहा जाता है, तो याद रखेंगे विटामिन डी को हार्मोनल विटामिन कहा जाता है। अगला विटामिन ई। विटामिन ई के khojkarta जो हैं ये मैकलीन इवांस, विटामिन ई के khojkarta मैकलीन इवांस और कैथरीन स्कॉट बिशॉप हैं। तो याद रखेंगे कि विटामिन ई के khojkarta मैकलीन इवांस और कैथरीन स्कॉट बिशॉप है। और इसका rashayanik naam जो है टोकोफेरॉल है। तो याद रखेंगे कि विटामिन ई का rashayanik naam टोकोफेरॉल है। और विटामिन ई के कमी से होने वाले रोग जो है ये जनन शक्ति का कम होना, बाल का झरना, ये इसके कमी से होने वाले रोग हैं। और विटामिन ई का जो प्रमुख स्रोत है उसमें दूध, मक्खन, मांस, अंकुरित गेहूं, हरी सब्जियां इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं। तो आप इसे याद रखेंगे। विटामिन ई जो है इसके लिए भी एक महत्वपूर्ण नोट है कि विटामिन ई को जो है ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। तो याद रखेंगे कि विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है परीक्षा में कि ब्यूटी विटामिन किसे कहा जाता है, तो विटामिन ई को जो है ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। अगला हम लोग देखेंगे विटामिन के। विटामिन के जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी इसके khojkarta है डॉम एंड डॉजी। तो याद रखेंगे डॉम एंड डॉजी जो है विटामिन के के khojkarta है। और विटामिन के का जो है rashayanik naam फिलोक्विनोन है। विटामिन के का rashayanik naam फिलोक्विनोन। और विटामिन के के कमी से होने वाले रोग जो है रक्त का थक्का न बनना, रक्त का थक्का न बनना जो है, यानी इस विटामिन के कमी से रक्त जो है थक्का नहीं बनता है। थक्का मतलब कि यदि कट, आपका कहीं कट जाए तो खून जो निकलता है जल्दी बंद नहीं होता है, यानी खून का थक्का नहीं बन पाता है इस विटामिन के यदि आपके शरीर में कमी हो तो, यानी विटामिन के की कमी से रक्त का थक्का न बनना। और विटामिन के का जो है प्रमुख स्रोत है पनीर, पालक, दूध, सोयाबीन सीड, यानी जो सोयाबीन का बिया है, बीज है, वो इसके प्रमुख स्रोत के रूप में देखा जाता है, माना जाता है। और मांस, कलेजी इत्यादि जो है इसके प्रमुख स्रोत हैं। तो ये video आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। धन्यवाद। अगला video मैं बहुत जल्द ही लेकर आऊँगा।